अगर ये देश का किसान अनाज उगाना बंद करते ना तो कंगना जैसे लोग तो भूके ही मर लेंगे किसान एक दिन भारत बंद कर दे तो कश्मीर से कन्या कुमारी तक सब के तन बदन में आग लग जाती है लेकिन क्या करें आपको तो आदत हो गई है जूटे पत्तल चाटने की पत्रकारी तचोड दलाली करने की तो आप जैसे लोग कहां पूछेंगे इस देश के किसान की लिम से लडा कर हैं देश के अंदर ताली और थाली बजाकर भारत को विश्वगरू बनाएंगे आपकी और गरीब लोगों पिया इस देश के अंदर गरीब आदिमी की आउखात नहीं कि वो आलीव भी खा सके नमक तेल रोटी भी खा सके ये है प्राइवेटाइजेशन प्राइजन देखे, कंगना रनावत क्या है है, कंगना रनावत भारतिय जनता पार्टी के इक आप कह सकते क्योंकि आपको पता है उसको फिलम में कोई काम मिल नहीं रहे est He जिसको कोई काम नहीं है वो राजनीती में ही आ जाता है समझ रहे इनको राजनीती का राज से लेकर ताद तक कुछ नहीं पता होगा इनको यह नहीं पता होगी कि देश में MP कितने हैं समझ रहे देश के अंदर MLA कितने हैं समझे देश के अंदर अब तक कितनी संस्ताइं खुल चुकी हैं, कितने देश के अंदर MLA, MPA अब तक इस देश के अंदर कितने नितियक, कितने नियमों को लागू कर चुके हैं, इन्हें कुछ नहीं बता राजनीति के बारे में, इनका काम है सिर्फ भॉंकने का, किसान अंबानी अडानी अपने आपको उतना बड़ा चौदरी समस्ता है, तो देखते हैं कितने दिन खाता है वो देश के पैसो कोई बताईए, छोड़ दीजे किसान का वगाई हुआ अनाज खाना, आपको आपकी नानी याद आ जाएगी, फिर आपको बता चलेगा देश का किसान है, आपने किसान की और ध्यान देना ही बंद कर दिया, किसान रेल की पट्री पे बैट रहा है, तब आप ध्यान नहीं दे रहे, किसान सांती बुन प्रदर्शन कर रहा है, तब आप ध्यान नहीं दे रहे, आपका एक नेता मर जाए बंगाल में तो आप बंगाल बंद कर सकते हैं तो आपको कोई आपती नहीं है उससे कोई करोना नहीं है उससे कुछ नहीं है किसान एक दिन भारत बंद कर दे तो कश्मीर से कन्या कुमारी तक सबके तनบदन में आँग लग जाती है आप एक बात मुझे बताइए तीन महिने भारत बंदरा सरकार से सवाल किया आपने कामे आपको सरकार से सवाल करना देश की जंता से नहीं आप किसानों से पूछ रहे हैं कि आपने सरकार ने ये प्रिस्ता पारित किया, आपने किसान से सवाल कराए, कि आप याँ बैठे हुए इतने दिन से, कितनी समस्या का आपको सामना करना पड़ रहा है, आप अपना घर परिवार छोड के आए, कौन आपसे यहां रोटी के लिए पानी के लिए पूछ रहा है ठंड में आपके तिने साथी मर गए उनका घर परिवार कैसे चलेगा सवाल कराया आपने कभी अगर आप लोग सवाल करते ना तो आज ये देश का किसान सड़क पे नहीं होता जिस दिन ये बिल संससे पारित लेकिन क्या करें आपको तो आदत हो गई है जूटे पत्तल चाटने की पत्रकारिता छोड़ दलाली करने की तो आप जैसे लोग कहां पूछेंगे इस देश के किसान की आप पूछते हैं मोदी जी क्या निकालते हैं आपको तो उसमें लगा हुआ है आपको बसनी चला अग पानी के हैं या डानी के हैं या पौने दू आख वाले बाबा रामदेव के मेरे को कैसे पता चलेगा अब कुछ लोग तो ऐसे अपनी आईडी निलाना बंद कर दिया वो तो खाली ऐसे लगा के पूछ रहे हैं समझ रहे हैं अब आप एक बात मुझे बताईए हर खांसने वाला केजरी वाल नहीं होता मेरे भाई समझ रहे हैं आप बात को मुझे बताईए किसानों के अच्छे दिन पिछले साल नहीं आए जब मोदी जी ने पांस साल का कारेकाल पूरा किया एक बात मुझे बताईए ये किसान बिल्कुल विश्वास करता और निस्वार्त की बात भी मानता चलिए आप मुझे दिखा कर लाइए कहां खड़िये मेरे देश की बुलेट ट्रेन जिसका प्रधान मंत्री जी ने सपना दिखाया था सौय स्मार्चिटी की बात करते हैं ना पांच स्मार्चिटी तो दिखा दीजिए कहा हैं वो काला धन जिसकी मोदी ज सब्लीम से लडाकर हैं देश के अंदर ताली और फाली बजा कर भारत को बश्वग्रू बनाएंगे की परदान मंतिरी ने आज कहा कि पूरी दुनिया भारत की तरीफ कर रही है जिस प्रकार वो अब़ते दियान देते हैं पर ने कि सान की बात दिया हुता तो तो पर्धानमंत्री जी को छोड़िए अब बात करिए किसान क्या कह रहा है किसान ने आज पूछिये इतना मजबूत पर्धानỗiती को आप के रहे इतना मजबूत बना दिया प्रदान मंत्री जी कि आवशक्ता क्या है यह जो MP MLA बैठे हुए है जो आपके और हमारे टैक्स के पैसे से वेतन बत्ता लेते हैं और अपने बच्चों को वहां विदेश में अयाश की जिंदगी कटवाते हैं यह पैसा किसी के बाप का नहीं है यह पैसा हम लोगों के खून-पसेनी की कमाई का है जो हम लोग टैक्स देते हैं आप एक बात बताइए जब इस देश के अंदर सभी चीज आप पूंजी वाद की कर देंगे तो इस देश के अंदर इन लोगों की जरोत क्या है जब सभी कुछ प्राइवेटाइजेशन कर देंगे तो इन लोगों को भी हटा दीजिए है या नहीं जब आप एक बात सोच के देखिए जब इस देश के अंदर एक लीटर पानी की बोतल जो पानी फ्री है वो 20 उर्पे में बिख सकता है तो सोच लिजिए जब ये इस देश के किसान की फसल का प्राइवेटाइजेशन हो जाएगा निजी करन हो जाएगा तो आलू कितने उर्पे किलो बिकेगा आपकी और गरीब लोगों किया इस देश के अंदर गरीब आदमी की अवकात नहीं कि वो आलू भी खा सके नमक तेल रोटी भी खा सके ये है प्राइवेटाइजेशन जिसको आपको भी समझना होगा और हमें भी समझना होगा जब इस द किसान से आलू घरीदा जाता है एक उर्पे किलो दो रपे किलो पांच उर्पे किलो के हिसाब से ठीक है ले इसकी कंपनी चिप्स वाले जो हैं ठीक है दस उर्पे का इतना सा पैकिट देते हैं ये लोग समझ रहें उस पैकिट के अंदर पांच मुश्किल से चिप्स होती ह यानि 5 चिप्स का मतलब आप समझे एक से दो अलू भाई वो दस रुपे के दो अलू बेख रहे और देश के किसान को कुछ नहीं मिला तो जब किसान को किसान आगे निकले तो सरकार चाहती है और राज्य के भी आगे निकले आपके कहने का मतलब क्या अभी तक जमीन पर उक्तिती फसल अब जैसे मोधी जी कहते हैं अभा में बहुरी कड़ाई तलगे अलुगा घीवी डल गया ठीक है सूजी भी डल गई पर यह नहीं पता कड़ाई का हैं और हलुआ का हैं मतलब अब तक जमीन पे ओग रही थी खेती आपके कहने का मतलब है नहीं नहीं टेकनोलोजी आ गई घर से बार किसान को निकलना ही नहीं पड़ेगा हना सोता रहे खेत में पानी भी चल जाएगा खाद भी डल जाएगी फ़सल भी कर जाएगी कुछ नहीं करना पड़ेगा टेकनोलोजी से कुछ फायदा हुआ किसानों को नहीं हुआ पहले हल चलते थे अब टेक्टर आगे बड़ी बड़ी मशीने आगे अगर फायदा है तो अमबानी और अडानी को है MTNL, BSNL जैसी कंपनिया पहले आप अगर किसी की कॉल सुनते थे ना तो उसका पैसा नहीं लगता था आज उसका भी पैसा लग रहा है अगर आप फोन में रिचार्ज ना कराए ना तो आपका किसी के पास कॉल आना भी बंद हो जाएगा ऐसी टेकनोलोजी लाके दे रहे है क्या MTNL, BSNL को डुबा कर अमबानी ने जो जीयो का पुरे देश के अंदर माया जाल फैलाया है ना अब हर कोई किसी की मजबूरी बन चुका है जीयो क्योंकि और कोई आप्शन नहीं है जब जगे जगे आपने जीयो को लगा दिया तो और किसी के पास क्या आप्शन बच अगर जीयो हजार रुपे की भी हो गई ना तो देश के लोगों की मजबूरी है क्योंकि और कोई आप्शन नहीं है तो जब ये फसल अमबानी अडानी के हाथ में चली जाएगी तो चाहें ये किसान को पांच रुपे दे चाहें पचास हजार दे देश के किसान को मजबू एट जी जाएग जाएगी तो बीचच जाएग